धर्म बाद में,
धर्म बाद में, पहले हमें रोजगार चाहिए। हम लोग बेरोजगार हुए हैं, हमें रोजगार चाहिए। रोजगार के लिए हमने सब कुछ क्वालिफाइड किया, फिर भी हमें रोजगार नहीं मिला।
इतने गरीब बच्चे हैं मैडम, सबसे लेवल नीचे की ना पोस्ट के लिए आए हैं हम सब, मेरिट पास है मैडम, ऐसे नहीं है कि हम भीख मांग रहे हो।
नेशनल मीडिया क्यों नहीं कवर कर रही है?
सीधा टी आर पी नहीं मिल रहा है उन लोगों की कमाई नहीं है हम लोग से, सारे का मेरिट लिस्ट में आ गया है। हम लोग तो यही समझते हैं मेरिट लिस्ट मतलब हम लोग की जॉब हो जाएगी, लेकिन जब ज्वाइनिंग का समय आया तो रेलवे की कुछ गलत रूल्स के वजह से हम लोग सारे में फिट होने के बाद भी बाहर हो गए।
घर में भी तो मरना ही है भूखे, यहीं पे मर जाएंगे, कम से कम नाम तो आएगा मैडम, कहीं ना कहीं कोई एक का तो जमीर जागेगा कि हमारा दिखाए।
मर जाएंगे बिना खाए, लेकिन
मरने से क्या होगा, सुन लेंगे क्या?
नहीं लड़ेंगे मैम, जब तक जान रहेगी तब तक लड़ेंगे, बिना खाए रह लेंगे। अब सुबह से खाए भी नहीं है मैम, सब लोग ऐसे ही हैं।
हमको नहीं लेना था तो शुरू में ही बोल देते हमको लोअर मेडिकल का लड़का नहीं चाहिए, हम लोग तैयारी नहीं करते। अब तो रेलवे मैडम पंचवर्षीय हो गई, इस इलेक्शन में वैकेंसी लाओ, अगले इलेक्शन में नियुक्ति दो, ताकि बोल पाए मैंने इतना वैकेंसी दिया। POLTICS के बारे में मैडम हम लोग को कोई नॉलेज ही नहीं है।
नमस्कार, मैं शिखा सिंह और JANHIT AWAZ में आप सभी का स्वागत है। अभी मैं JANTAR MANTAR पे मौजूद हूँ। मेरे चारों ओर आप देख सकते हैं ये सारे स्टूडेंट हैं। रेलवे में आप पहले इनके पोस्टर पे एक बार ध्यान लगाइए कि justice for B two C one medical candidates. लगातार इसी तरीके से इनके पास बहुत सारे पोस्टर्स हैं और ये लोग कुछ डिमांड कर रहे हैं केंद्र सरकार से। हम एक एक करके इन सभी से बात करने की कोशिश करेंगे कि आपकी क्या डिमांड है और आप लोग क्यों इतना विशाल धरना कर रहे हैं।
मैडम रेलवे में दो हज़ार उन्नीस में वैकेंसी आई थी रेलवे ग्रुप डी की, जिसमें दो साल तो कोरोना के कारण बहाना सरकार को मिल गया, जिसमें दो साल सरकार को बहाना मिल गया कि अभी परीक्षा नहीं हो सकती। फिर इन्होंने दो हज़ार बाईस में दो हज़ार बाईस में सारा प्रक्रिया शुरू किए हैं, करते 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 दो हज़ार तेईस में अब सारी प्रक्रियाएं लास्ट पोजीशन पे आ गया है। अब प्रॉब्लम यह है मैडम कि रेलवेज में तीन चरण में एग्जाम होते हैं, एक होता है रिटेन, दूसरा होता है फिजिकल, तीसरा होता है मेडिकल एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये सारे प्रक्रियाओं में सारे लड़के फिट हो गए हैं, कोई ऐसा नहीं है जो अनफिट है या फिर नंबर कम है सिलेक्शन नहीं हुआ, सारे का मेरिट लिस्ट में आ गया है। हम लोग तो यही समझते हैं मेरिट लिस्ट मतलब हम लोग की जॉब हो जाएगी, लेकिन जब ज्वाइनिंग का समय आया तो रेलवे की कुछ गलत रूल्स के वजह से हम लोग सारे में फिट होने के बाद भी बाहर हो गए।
कैसी रूल्स
बता देते मैडम, हम लोग के ग्रुप डी में दस से बारह पोस्ट हैं, जिसके लिए अलग अलग मेडिकल क्राइटेरिया बनाई गई है। सबसे हाईएस्ट मेडिकल को ए टू बोला जाता है, उसके बाद बी वन, ये दोनों अच्छा मेडिकल में काउंट होता है। उसके बाद दो मेडिकल है, बी टू और सी वन। ये बी टू और सी वन वाले जो मुद्दा है, इसमें हम लोग सारे बी टू सी वन वाले हैं। रेलवे ने बी टू और सी वन वाले के लिए भी अलग से पोस्ट दी थी, लेकिन रेलवे में एक रूल है
कितने बच्चे हैं जिनको अभी तक जॉब नहीं मिला है? आप पूरे ऑल ओवर INDIA से।
मैडम, यहाँ तो हम लोग तीन सौ चार सौ के तादाद में होंगे, लेकिन ये ऑल ओवर INDIA में पाँच हजार के लगभग तो कम से कम होंगे ही।
और आप लोग एप्लीकेबल हैं?
बिल्कुल, हम लोग के पास सारा सारा डॉक्यूमेंट है, सब कुछ है।
जब आप लोगों ने अपने अपने राज्य सरकारों को मेमोरेंडम कुछ तो दिया होगा कि हमारी बहाली क्यों नहीं, उन लोगों ने क्या बोला?
हाँ मैडम, देखिए मैडम, रेलवे का रूल स्टेट से कोई मतलब नहीं है, रेलवे का होता है जोन से। अब जैसे ये दिल्ली जोन हुआ, वेस्ट बंगाल में अलग जोन है कोलकाता जोन, बिहार में ई सी आर जोन, वेस्ट बंगाल में इधर एन एफ आर जोन। तो सब अपने अपने एन एफ आर में अपने अपने चेयरमैन से जाके मिल चुके हैं। उनका कहना यही है कि तुम लोगों का मेडिकल थोड़ा लो था और तुम लोग के पोस्ट में हायर मेडिकल वाले लोग को मिल चुका है, तो तुम लोग को अब एक ही ऑप्शन है, तुम लोग को री मेडिकल दिया जाएगा। अब मान लीजिए मैडम किसी को कलर ब्लाइंडनेस है या किसी को थोड़ा कम दिखता है या कोई विकलांग है या कोई हकलाता है, उन लोगों को क्या रातों रात वो ठीक हो जाएगी? तो उन लोग सिर्फ री मेडिकल के नाम पर एक छलावा देना चाहते हैं कि री मेडिकल इन लोगों को लो, फिर से वही मेडिकल स्टैंडर्ड दे के इन लोगों को बाहर कर दो।
तो क्या क्या वजह है जो दूसरे स्टूडेंट्स को लाया और आप लोगों को छांट दिया गया?
हाँ, इसका इसका सबसे बड़ा वजह यह है मैडम कि जो जो सबसे हाईएस्ट मेडिकल जिनको मिलता है, मान लीजिए जिसको सबसे हाईएस्ट मेडिकल ए टू मिला हुआ है, तो उनको ऐसा नहीं है कि उनको ए टू का ही पोस्ट देगा, वो सी वन वाले पोस्ट में भी जा सकते हैं, लेकिन सी वन वाले और बी टू वाले ए वाले पोस्ट में नहीं जा सकते।
अच्छा,
अब रेलवे का रूल ऐसा कहीं नहीं है कि सी वन वाला पोस्ट या बी टू वाले पोस्ट में सी वन बी टू को ही मिले, ऐसा कोई रूल नहीं है। रेलवे का कहना है अगर मुझे अच्छा मेडिकल वाला लड़का तुमसे ज़्यादा नंबर लाया है और उसको सी वन बी टू का पोस्ट चाहिए, तो क्योंकि सी वन बी टू का पोस्ट थोड़ा रिलैक्सेबल है उसके तुलना में, ए वन के तुलना में, तो उन लोग को अच्छा पोस्ट, उन लोग को जानता है ये अच्छा पोस्ट है तो मैं भी उन लोगों को देने के लिए बाध्य हूँ, तो ठीक है आप उनको दीजिए, तो हम लोग का क्या, हम लोग का क्या?
ए वन के, तो वो लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं?
वो लोग ऐसा इसलिए कर रहा है कि रूल, रेलवे का रूल में ही ऐसा है कि हम लोग सिर्फ पोस्ट अलॉट करते समय मेडिकल देखेंगे, नंबर देखेंगे, ऐसा कहीं नहीं है कि बी टू सी वन वाले को पहले प्रधानता दी जाएगी। और इन्होंने एक और बहुत बड़ा गलती किया मैडम, चार साल के बाद जब ज्वाइनिंग का समय आया, ये लोग क्या करते हैं, सारे बी टू और सी वन वाला पोस्ट को कम करके सत्तर प्रतिशत पोस्ट ये लोग को करके बी वन और ए टू में शिफ्ट कर दिया। इनका क्या कहना है कि हमको अब उस पोस्ट की जरूरत नहीं है।
लगातार आप लोग देखते होंगे कभी रेलवे से कभी एस एस सी से सारे स्टूडेंट लगातार अपने नौकरियों से निकाले जाने पे, कोई लोग नौकरियों पे बहाल नहीं करती है। केंद्र सरकार से लगातार शिकायत लेके तमाम छात्र जो है आए दिन JANTAR MANTAR पे धरना देने के लिए आते हैं। एक वक्त को आप मान लीजिए कि आपकी मांगे नहीं पूरी की जाएंगी तो आप लोग क्या करेंगे?
हम लोग के हाथ में मैडम, हम लोग चूंकि पढ़े लिखे छात्र हैं, इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो किसी पॉलिटिकल से जुड़ा हो या किसी से प्रेरित होकर आया हो। हम लोग के बीच हम हैं और आप हैं और तीसरा कोई नहीं है मैडम। यही चीज़ निरंतर जारी होगा, जब तक हम लोग का मांग पूरा नहीं होगा हम लोग आंदोलन जारी रखेंगे। इसके अलावा हम लोग के पास मैडम दूसरा विकल्प, हम लोग उस लाइन में भी नहीं जाना चाहते हैं जो कि सरकार हाथ में ले।
नहीं, जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि आज से कुछ महीने पहले, कुछ साल पहले किसान भी धरने पे थे, आज पहलवान धरने पे, आप ही JANTAR MANTAR पे हैं तो जवान भी धरने पे हैं, लगातार मजदूर भी धरने पे हैं, लेकिन उनका अभी तक उन लोगों को न्याय नहीं मिला।
मैडम किसान का माना गया है।
माना गया, लेकिन सारी चीजें
ये लोग की लड़ाई सर मैडम निरंतर है, अभी ये लोग हारे नहीं है और घर नहीं चले गए हैं, तो इसे हम लोग भी लड़ेंगे। हम लोग के पास मैडम खोने के लिए अब कुछ नहीं है।
हाँ।
जिसके पास खोने के लिए डर होता है उसको डर होता है, हम लोग को खोने के लिए कुछ नहीं है।
कब तक
आंदोलन तो कर सकते, घर में मरना है तो उससे अच्छा यहीं मर जाए।
मरने की बात आप कह रहे हैं
आए मैडम, यहाँ से इतने गरीब बच्चे हैं मैडम, सबसे लेवल नीचे की ना पोस्ट के लिए आए हैं। हम सब मेरिट पास है मैडम, ऐसे नहीं है कि हम भीख मांग रहे हो कि हमारे नंबर ही हैं। हम लोग सब फाइनल मेरिट में आए हैं। फाइनल मेरिट का मतलब होता है नौकरी लग गई, उसके बाद एक सेकेंड पहले ये लोग ऐसा करते हैं कि अपनी पोस्टें सारी घटा लेते हैं। दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बाईस तक कोई रिक्रूटमेंट नहीं हुआ, पोस्ट गई कहाँ आखिर? रेलवे का क्या, रेलवे क्या छोटा हो रहा है क्या? रेलवे का तो और विकास हो रहा है।
MODI जी तो कहते हैं सबका साथ सबका विकास हो रहा है, हम रोजगार दे रहे हैं।
मैडम इसके
कहना और कहने करने में बहुत अंतर है मैम।
तो मैडम अगर सबको रोजगार मिला तो हम कहाँ हैं? एग्जाम देने के बाद, फिजिकल देने के बाद, मेडिकल देने के बाद, सब देने के बाद बाहर तो बैठे हैं मैडम।
मैडम एक बात बोलना चाहता हूँ, आपने जो सही कहा मैडम, MODI जी का कहना है सबका साथ सबका विकास। और मैं एक और चीज़ बोलना चाहता हूँ, इसमें MODI का गलती नहीं है या मैं रेल मिनिस्टर का बोलूँगा गलती, उनके पर्सनल लेवल पर कोई गलती नहीं, गलती सारे अधिकारियों का है जो रूल्स बनाते हैं। और इनको अभी मुझे भी अभी भी नहीं लगता है कि बी टू सी वन के बारे में इनको पता होगा
कि एक आ, मतलब नेता होने के कारण, एक घर के मुखिया होने के कारण, जिस प्रकार से आपके घर में मुखिया होते हैं उसी प्रकार देश के मुखिया जो है प्रधानमंत्री हैं, उनको देख देखना चाहिए कि इतने भारी तादाद
कौन दिखाएगा मैडम? आपके जैसे चैनल देखिए ना, आप लोग मीडिया ले रहे हैं और जो नेशनल लेवल पर या आपसे थोड़ा अपग्रेडेड है उन लोग को जब भी बोलते हैं सर कीजिए, तुरंत भाग जाता है। दिखाएगा कौन उन लोगों को? बात सरकार भी तो
क्यों नहीं ले रही है, नेशनल मीडिया क्यों नहीं कवर कर रही है?
सीधा टी आर पी नहीं मिल रहा है उन लोगों की कमाई नहीं है हम लोग से, कौन देखेगा उनका? बी टू सी वन को कौन किसको समझ में आएगा?
कब तक लड़ेंगे आप लोग?
मैम जब तक हम लोग को इंसाफ नहीं मिल पाएगा तब तक लड़ते।
मैडम घर में भी तो मरना ही है भूखे, यहीं पे मर जाएंगे, कम से कम नाम तो आएगा मैडम, कहीं ना कहीं कोई एक का तो जमीर जागेगा कि हमारा दिखाए कि अरे वो मर गए यार, वो बेरोजगार थे, वो मर गए।
कितने सालों की मेहनत आप लोग
मैडम? चार साल की मेहनत मैडम, दो हज़ार अठारह से लगे हुए हैं हम, वैसे देखा जाए तो।
दो हज़ार उन्नीस में एग्जाम हुई, एग्जाम दो हज़ार उन्नीस में आई थी, उसके बाद अभी एग्जाम हुआ है, चार साल से ज़्यादा हो गया मैम। चार साल से खराब चल रहे हैं, बेरोजगार है, अभी भी बेरोजगार कर रहे हैं, सब चीज़ होने के बाद भी नहीं मिला।
आप लोग यहाँ पे कितने लोग हैं?
अभी मैं दो सौ प्लस है,
दो सौ प्लस हैं और सारे लोग अलग अलग जगहों से हैं।
चार लड़के को रेल।
क्या कहना चाहेंगे प्रधानमंत्री को या किसी को, क्या कहना चाहेंगे?
ये क्या हमें जॉब देनी चाहिए, हम हम तो क्वालिफाइड है ना, सी वन में ही चाहे क्यों ना हो।
आप लोग आप आप क्या कहना चाहेंगे, कहाँ से आए हैं आप?
मैं यू पी से आया हूँ।
वहाँ तो रामराज है, अच्छी व्यवस्था है, क्या दिक्कत है?
राम राज्य से पहले मैडम रोजगार होना चाहिए तब कुछ चलेगा।
धर्म बाद में, हम बेरोजगार है।
केवल रामराज से
क्या बोले धर्म बाद में?
धर्म बाद में, पहले हमें रोजगार चाहिए। हम लोग बेरोजगार हुए हैं, हमें रोजगार चाहिए। रोजगार के लिए हमने सब कुछ क्वालिफाइड किया, फिर भी हमें रोजगार नहीं मिला।
तो आप लोग तो आज रहेंगे फिर चले जाएंगे?
नहीं मैडम, जब तक हमें रोजगार नहीं मिला तब तक हम नहीं जाएंगे,
यहीं पे रहेंगे।
यहीं पर रहेंगे।
तो आप लोग बोल रहे हैं हम लोग उधार लेके आए, कब तक अपना रोज यहाँ पे कैसे खाना पीना खाएंगे, कैसे रह पाएंगे?
बिना खाना
तो
मर जाएंगे बिना खाए, लेकिन
मरने से क्या होगा? सुन लेंगे क्या
मैम? जब तक जान रहेगी तब तक लड़ेंगे, बिना खाए रह लेंगे। अब सुबह से खाए भी नहीं है मैम, सब लोग ऐसे ही है, कुछ नहीं खाए मैम, बस पानी पीकर अभी तक है, सब लोग ऐसे ही है।
सुबह से खाना नहीं,
यहाँ पे आ गए हैं ट्रेन से डायरेक्ट उतर के आ गए।
सुबह सही सब है, ट्रेन से डायरेक्ट आए हैं, डायरेक्ट
हम लोगों में से एक भी ऐसा बंदा नहीं।
At least ten hour, twenty hour, thirty five hour तक जर्नी करके आया है इन अ जनरल कंपार्टमेंट।
पंद्रह पंद्रह घंटे बीस बीस घंटे जर्नी करके मैम तुरंत यहाँ आया और यही है।
और हम लोग उस समय रिजेक्ट हुए मैडम जिस समय चारों तरफ हल्ला हो गया कि अब इन लोगों का जॉब हो जाएगा, क्योंकि हम लोग उस स्टेज में हम लोग को
तब रिजेक्ट हुआ मैम।
क्या समाज में जब आप लोगों को जब लोगों को पता चला होगा तो कैसा लग रहा होगा कि अब इन लोगों की नौकरी नहीं?
बाहर। अभी मैडम सबसे बड़ा समस्या ये है कि हम लोग जिस कारण से बाहर हुए ना, वो चीज़ हम लोग खुल के बोल भी नहीं सकते हैं। अब किसी का कलर ब्लाइंडनेस है, अब हम लोग का माँ पिताजी या जो सोसाइटी उतना पढ़ा लिखा बी टू सी वन आपको जैसे समझाए उन लोगों को नहीं समझा सकते। डायरेक्ट बोलेगा इन लोगों का आँख खराब है, इन लोगों का ये खराब था, इन लोगों का, जबकि यहाँ खराब का बात नहीं है, किसी का कुछ लो है उसके लिए भी लो के लिए पोस्ट था। रेलवे ने कुछ लो पोस्ट बनाया तो किसी सोच के ही बनाया था ना। अब उसमें आप फिट लड़के लोग को घुसा देंगे तो फिर ये वाला लड़का कहाँ जाएगा। और आपको नहीं लेना था तो शुरू में ही बोल देते हमको लोअर मेडिकल का लड़का नहीं चाहिए, हम लोग तैयारी नहीं करते,
चार साल के बाद भरपाई कौन करेगा मैडम?
जब लोअर मेडिकल के लिए है पोस्ट फिर भी नहीं दिया जा रहा है।
नहीं दिया गया, उन लोगों को हायर मेडिकल को दे दिया।
हाँ
कम कर दिए।
कम कर दी
पहले दो हज़ार उन्नीस के नोटिफिकेशन में वैकेंसी थी बी टू और सी वन की, बट पाँच चार पाँच सालों के बाद इन्होंने अभी ये कम कर दी, टोटल ख़त्म ही कर दी है।
नहीं, लगातार आप लोगों ने सुना हो कॉन्टैक्ट पे भी बहाली हो रही है, बहुत सारे क्षेत्रों में कॉन्टैक्ट पे ला रहे हैं लोगों को, तो क्या लग रहा है कि जिस तरीके से रोजगार को खत्म किया जा रहा है लगातार, आप लोगों की भविष्य क्या होगी?
हम लोग तो मैडम यही जानते हैं कि इस बार जो हम लोग का अगर नहीं होगा तो हम लोग अब हम लोग कुछ हम लोग के पास चारा नहीं है। बहुत मुश्किल से ये वैकेंसी आई थी, वो भी दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा के समय। अब तो रेलवे मैडम पंचवर्षीय हो गई, इस इलेक्शन में वैकेंसी लाओ, अगले इलेक्शन में नियुक्ति दो, ताकि बोल पाए मैंने इतना वैकेंसी दिया। सत्तर हज़ार रोजगार मेले बोलते हैं, लेकिन ये नहीं बताते कि सत्तर हज़ार कितने दिन का पेंडिंग वाला रोजगार है। जो नहीं जानता है उसको लगता है बाप रे सत्तर हज़ार तो ये दो तीन महीने में दे दिया, लेकिन वो दो तीन साल से भी ज़्यादा का है मैडम, उसको अटका के रखा हुआ है।
पाँच पाँच साल पुराना है।
आपने बोला वोट की राजनीति के लिए ये लोग इस तरीके का काम करते हैं।
मैडम देखिए, वोट के बारे में हम लोग को ज़्यादा समझ है नहीं POLTICS का, हम लोग सिर्फ पढ़ना जानते हैं, जॉब को निकालना जानते हैं, अगर निकाल लिया हमको जॉब चाहिए बस। POLTICS के बारे में मैडम हम लोग को कोई नॉलेज ही नहीं है।
देख सकते हैं ये लोग छात्र हैं जो अलग अलग जगहों से आए हैं और इन लोगों की राजनीति से कोई लेना देना नहीं है। और ये लोग कह रहे हैं कि हम तब तक यहाँ रहेंगे जब तक हम लोगों को न्याय नहीं मिलेगा। आप लोगों को क्या लगता है कि लगातार जिस तरीके से रोजगार छीना जा रहा है, रोजगार हटाया जा रहा है, ये पूरे तमाम छात्र जो हैं पूरे भारत से यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं, इन लोगों को नौकरी नहीं मिल पा रही है, इन लोगों को न्याय मिलेगा या इन लोगों को नौकरी पे रखा जाएगा? आप लोग इस पूरी खबर पे क्या राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।